बॉलीवुड के मशहूर एक्टर रणवीर और आलिया भट्ट की मूवी Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani सिनेमाघरों में रिलीज़ हो चुकी है। फिल्म काफ़ी वक्त से अपने गानों के लिए चर्चा में बनी हुई थी। इस मूवी में रणवीर सिंह और आलिया भट्ट के साथ साथ धर्मेंद्र, जया बच्चन और शबाना आजमी भी अहम भूमिका में दिखाई दिए हैं। इसके अलावा कई टीवी सितारे ने भी Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani में कैमियो रोल निभाया है। बता दें कि फिल्म के जरिए करण जौहर ने करीब आठ सालों बाद डायरेक्टर की गद्दी दोबारा संभाली है। ये भी कहा जा सकता है कि आठ साल बाद भी करण जौहर के डायरेक्शन में कोई कमी नहीं आई है और उन्होंने फिल्म में भी जान फूंकने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। तो चलिए जानते हैं Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani. रणवीर सिंह और आलिया भट्ट की Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani रॉकी और रानी की ज़बरदस्त लव स्टोरी पर आधारित है। रॉकी अपने दादाजी यानी धर्मेंद्र के लिए ज़मीनी शबाना आजमी को ढूंढने की कोशिश करता है, जो कि उसके दादाजी की खोई याददाश्त को वापस लाने में मदद कर सकती है। लेकिन इस दौरान वह ज़मीनी की पोती रानी आलिया भट्ट से प्यार कर बैठता है। लेकिन जिस तरह हर प्रेम कहानी में अड़चने रहती हैं, उसी तरह Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani भी कई उथल-पुथल से गुजरती है। खासकर दोनों के लिए परिवार को मनाना बहुत ज़रूरी होता है और यही उनकी प्रेम कहानी में सबसे बड़ा टास्क होता है। रणवीर सिंह और आलिया भट्ट की Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani हर मायनों में खरी उतरी है। बात चाहे एंटरटेनमेंट की हो या फिर स्क्रीन प्ले और विजुअल की, हर चीज़ में मूवी बिल्कुल परफेक्ट साबित हुई है। दर्शकों को Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani में रोमांच के साथ साथ कॉमेडी, ड्रामा और म्यूज़िक भी देखने को मिलेगा, जो उन्हें इम्प्रेस भी करेगा। जहां रणवीर सिंह ने अपने कैरेक्टर में जान फूंकने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी, तो वहीं आलिया भट्ट भी रानी के तौर पर उत्तम साबित हुई हैं। फिल्म में धर्मेंद्र, शबाना आजमी और जया बच्चन की मौजूदगी इसकी कहानी को अलग ही स्तर पर ले जाती है। उनके अलावा मूवी में अंजलि आनंद, क्षिति जोग, चूर्णी गांगुली और टोटा राय चौधरी ने भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी है। एक्टर से Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani में करण जौहर ने भी दम दिखाया है। फिल्म देखकर कह सकते हैं कि करण जौहर को प्रेम कहानियों का मास्टर कहना गलत नहीं है। फिल्म में दो संस्कृतियों से लेकर जेंडर रोल्स जैसे कई मुद्दों पर बात उठाई गई है। इसके अलावा Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani में कई ऐसे सवाल भी सामने आएंगे जो दर्शकों को सोच में डाल सकते हैं। फिल्म को देखकर कहा जा सकता है कि ये दर्शकों को पुराने दौर की याद दिला सकता है। बता दें कि इंटरवल के बाद Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani दर्शकों को थोड़ा उबाऊ लग सकती है। फिल्म को थोड़ा छोटा किया जा सकता था क्योंकि एक वक्त पर आकर यह लोगों को डेली सोप ड्रामा की तरह महसूस होगी। हालांकि इन बातों पर अगर ध्यान ना दे तो Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani हर मायनों में खरी उतरी है। Rocky Aur Rani Ki Prem Kahaani के जरिए करण जौहर ने धमाकेदार वापसी की है। वहीं रणवीर सिंह और आलिया भट्ट ने साबित कर दिया कि दोनों उत्तम दर्जे के कलाकार हैं और किसी भी रोल को बखूबी अदा कर सकते हैं। अगर आप इस फिल्म को देख चुके हैं तो हमें अपना रिव्यू कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि बॉलीवुड से ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं हम आपको जल्द किसी और नेक्स्ट वीडियो में।